आप सभी को मेरी तरफ से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो कल होली है और होली thandai के बिना अधूरी है। तो चलिए आज बनाते हैं thandai, और वो भी बहुत ही आसान तरीके से फटाफट से बन जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो thandai बनाने के लिए सबसे पहले सारा सामान इकट्ठा कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा सामान ले लिया है और अब मैं निकाल लेती हूँ एक पैन। हम जो thandai बनाने वाले हैं उसका जो पाउडर बनने वाला है वो पाउडर को आप बहुत दिनों तक स्टोर करके रख सकते हो। इसीलिए जो सामान इसमें यूज़ होगा उसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी मॉइस्चर होगा तो ये ख़राब हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे ले लेते हैं ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है पिस्ता, काजू, बादाम, मेलन सीड्स, पॉपी सीड्स यानी कि खसखस, थोड़ी सी मैंने सौंफ ली है और थोड़ी सी ली है काली मिर्च और थोड़े से डाल दिए हैं रोज़ पेटल्स जिन्हें मैंने घर पे ही सुखा के तैयार किया हुआ है। और अब इन सबको हम एकदम लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि उनमें से सारा मॉइस्चर उड़ जाए और वो अच्छे से ड्राई हो जाए। चलिए मैंने सबको भून लिया है और उन्हें ठंडा करने के लिए रख दिया है। जब तक ड्राई फ्रूट्स ठंडे हो रहे हैं तब तक यहाँ पे हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है इलायची, पाँच से छः मैंने इलायची ली है और उसके छिलके निकाल लिए हैं। छिलके मैंने डाल दिए हैं चाय पत्ती में क्योंकि चाय में इलायची का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। अब यहाँ पे मैंने ले ली है रॉक शुगर यानी कि मिश्री। यहाँ पे मैंने दो तरह की मिश्री ली है, एक वाइट वाली है और एक लाल वाली। मिश्री की तासीर बहुत ही ठंडी होती है और वो चीनी के कंपैरिजन में बहुत ही हेल्दी भी होती है। तो आज हम यहाँ पे चीनी का यूज़ नहीं करेंगे, हम यूज़ करेंगे मिश्री। अगर आपके पास मिश्री नहीं है तो आप चीनी का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए इस तरह मिश्री को हमें तोड़ लेना है क्योंकि ये बहुत ही बड़े-बड़े टुकड़ों में है, तो इस तरह उसे हम तोड़ लेंगे। मैंने दोनों ही मिश्री को साथ में तोड़ लिया है और अब इसे मैं एक एयर टाइट कंटेनर में भर लूँगी और जब भी मुझे ज़रूरत लगे तब इसमें से मैं यूज़ कर लूँगी। ये बहुत ही आसानी से कूट जाती है। अगर आप इसे मिक्सचर में क्रश करना चाहो तो भी कर सकते हो, लेकिन पहले इसे इस तरह थोड़े छोटे पीसेस में कट करना, मतलब कि उसे तोड़ना ज़रूरी है, वरना आपका मिक्सचर ख़राब भी हो सकता है। चलिए मैंने इसे मीडियम टुकड़ों में क्रश कर लिया है, मतलब कि उसे तोड़ लिया है, बहुत बारीक नहीं किया है। अब इसे इस तरह एयर टाइट कंटेनर में भर के मैं रख लूँगी। चलिए यहाँ पे अब हमारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी ठंडे हो चुके हैं, बढ़िया से ड्राई भी हो गए हैं। तो इसके अंदर डाल देते हैं इलायची जो हमने छिलकी रखी थी। अब ले लेंगे एक मिक्सचर जार और ये सारा सामान उसके अंदर डाल देंगे और उसका पाउडर बना लेंगे। तो हमें यहाँ पे एकदम फाइन पाउडर इसका बनाना है। यहाँ पे हमने ड्राई फ्रूट और बाकी सामान को अच्छे से रोस्ट कर लिया है, तो इसे पीसने में देर नहीं लगती है। ये देखिए फटाफट से अच्छे से पीस जाता है, अच्छे से क्रश हो जाता है। बीच बीच में इस तरह उसे हिलाते रहें और क्रश करते रहें तो एकदम फाइन पाउडर आपको मिल जाएगा। तो ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, एकदम बढ़िया सा पाउडर बनके हमारा रेडी है।
अब इसे हम एक एयरटाइट कंटेनर में भर लेंगे। इसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो। जब भी आपका मन करे तभी आप thandai बना के पी सकते हो। इससे आप खीर भी बना सकते हो thandai फ्लेवर वाली, या फिर आप इसे thandai फ्लेवर वाली कुल्फ़ी भी बना सकते हो। तो गर्मियों में ये पाउडर बहुत ही काम में आने वाला है। इस पाउडर के अंदर मैंने लास्ट में थोड़ा सा केसर भी डाल दिया है, क्योंकि केसर से इसका टेस्ट और कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो चलिए अब बना लेते हैं thandai. तो thandai बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक मिक्सचर जार और उसके अंदर डाल दिया है दो चम्मच भर के thandai powder, थोड़ा सा केसर और दो चम्मच भर के मैंने डाली है मिश्री और डाल दिया है दूध। दूध यहाँ पे मैंने एक गिलास जितना लिया है और अब इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। एक से दो मिनट के लिए इसे अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। मैंने यहाँ पे ठंडा दूध लिया है फ्रिज से निकाल के। अगर आपके पास ठंडा दूध नहीं है तो इसके अंदर आप थोड़े से आइस क्यूब भी डाल सकते हो। तो चलिए अब हमारी thandai बनके एकदम रेडी है तो उसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक गिलास और उसके अंदर डाल दिया है ये thandai. ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा thandai powder और थोड़े से रोज़ पेटल्स ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। तो ये लीजिए, thandai एकदम रेडी है, टेस्ट में बहुत ही बढ़िया है और फटाफट से बन जाती है। तो इस होली पे ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।